Hello friends, welcome to exam help. आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं Himachal Pradesh administrative service examination 2020 के जनरल स्टडी के क्वेश्चन पेपर को। 13 सितंबर 2020 को हिमाचल प्रदेश में एचएस का प्रीलिमिनरी एग्जामिनेशन कंडक्ट करवाया गया है और इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं इस एग्जामिनेशन के जनरल स्टडी के क्वेश्चन पेपर में आए हुए क्वेश्चन की right answer official answer key से। इस वीडियो में टोटल 100 क्वेश्चन कवर किए गए हैं और यदि आप इस एग्जाम पर अपीयर हुए हो तो आप यहां से अपना स्कोर चेक कर सकते हो। इसके अलावा यदि आप इस एग्जाम पर अपीयर नहीं हुए हो और अपकमिंग टाइम में इस एग्जाम पर अपीयर होने वाले हो तो आप यहां से एनालिसिस कर सकते हो कि हिमाचल प्रदेश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विस के जनरल स्टडी के एग्जामिनेशन में किस प्रकार से क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और यहां पर यह सीरीज रहने वाली है ए सीरीज। पहला क्वेश्चन है, प्राकृतिक भौगोलिक रूप से हिमाचल प्रदेश में पालमपुर, धर्मशाला और जोगिंदरनगर निम्न में से किस क्षेत्र में आते हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी आर्द्र सम शीतोष्ण। सन 1948 में निम्न में से कौन सी रियासत या ठकुराई महासू जिले का भाग नहीं बनी? राइट आंसर है ऑप्शन डी आनी। जाहौर हिमाचल प्रदेश के किस जिले का तिब्बती नाम है? राइट आंसर है ऑप्शन बी मंडी। हिमाचल प्रदेश की बर्फ से ढकी किस चोटी की बनावट स्विट्जरलैंड की मैटरहॉर्न जैसी है? राइट आंसर है ऑप्शन ए गेफांग। निम्न में से कौन सा युगल सही नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन डी स्वांगला झांझरारा। सूची वन और सूची टू का मिलान करें एवं नीचे दिए गए कूटों के आधार पर सही उत्तर चुनें। यह है सूची वन और यह है सूची टू। राइट आंसर है ऑप्शन बी। लोहड़ी को राज्य त्योहार घोषित किया गया है और 13 जनवरी 2010 को प्रदेश का प्रथम लोहड़ी त्योहार किस जगह पर मनाया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी परागपुर। निम्न में से किस मंदिर का निर्माण आहुक और मन्युक दो व्यापारियों द्वारा किया गया माना जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए बैजनाथ मंदिर। निम्न में से किस गोम्फा के पुस्तकालय में कंग्यूर और तंग्यूर का सबसे बड़ा संग्रह है? राइट आंसर है ऑप्शन बी करदंग गोम्फा। निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन ए अर्की चित्रकला शैली की स्थापना राजा जगत सिंह ने की थी। हिमाचल प्रदेश भाषा कला एवं संस्कृति अकादमी को किस घाटी में 600 वर्ष पुरानी पांडुलिपि प्राप्त हुई जो आयुर्वेदिक औषधि प्रणाली से संबंधित थी?
राइट आंसर है ऑप्शन डी स्पीति घाटी। निम्न में से कौन सा युग्म सही नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन ए फतेहपुर किला बंदलाधार। चंबा का एक विशेष सिक्का कौन सा है जिसके पांच सिक्के का एक आना होता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी चकली। निम्न में से कौन सा प्रथम व्यक्ति था जिसने चंबा और भरमौर में पुरातत्व अवशेषों का परीक्षण किया था? राइट आंसर है ऑप्शन सी जनरल कनिंघम। पटिहार और कनिहार में पाए गए प्राचीनतम पाषाण अभिलेखों की लिपि क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन ए ब्राह्मणी। तिब्बती अभिनय कला संस्थान द्वारा मैक्लोडगंज में प्रतिवर्ष मनाए जाने वाले गीति नाट्य त्योहार कौन सा है जो उन्नीस सौ उनसठ से पूर्व ल्हासा की वार्षिक विशेषता थी? राइट आंसर है ऑप्शन बी शोतोन। निम्न में से कौन सी घाटी बिना अपवाद किन्नौर जिले की सबसे विषम घाटी है? राइट आंसर है ऑप्शन ए तिदोंग घाटी। निम्न में से किसे ज्येष्ठेक और कनिष्ठेक नामक दिया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी मलाना गांव की खाप पंचायत के उच्च सदन एवं निचला सदन। लाहौल स्पीति के प्रति हेक्टेयर आलू उत्पादन में निम्न में से किस देश को दूसरे पायदान पर धकेल दिया? राइट आंसर है ऑप्शन सी नीदरलैंड। सन अठारह सौ सतारह में निम्न में से किस जगह का सर्वप्रथम वर्णन स्कॉटिश अफसर भाइयों की डायरी में मिला? राइट आंसर है ऑप्शन बी शिमला। निम्न में से किस नदी घाटी में चार जिलों के नौ हज़ार दो सौ अट्ठावन गांवों के बारह सौ से अधिक पंचायतों में जलवायु परिवर्तन संवेदनशीलता का आकलन किया जा रहा है? राइट आंसर है ऑप्शन सी ब्यास। परिवहन विभाग हिमाचल प्रदेश के ड्राइविंग लाइसेंस जारी करने के लिए निम्न में से कौन से वेब आधारित सॉफ्टवेयर लागू किया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी सारथी। सन अठारह सौ बावन में दिल्ली टी स्टेट की स्थापना करने वाले बोटैनिकल गार्डन के अधीक्षक कौन थे? राइट आंसर है ऑप्शन बी डॉक्टर जेमसन। एक गहन अनुसंधान और उस योजना की सफलता के उपरांत हिमाचल प्रदेश का कौन सा जिला पिस्ता उत्पादन में प्रदेश का अग्रणी जिला बनने वाला है? राइट आंसर है ऑप्शन डी किन्नौर। बहुस्तरीय मार्केटिंग कंपनी इजी बेविद द्वारा स्थापित हिमाचल प्रदेश का प्रथम एमू प्रजनन केंद्र कहां स्थित है? राइट आंसर है ऑप्शन ए गढ़वाल ऊना। निम्न में से कौन दो वन्यजीव विशेषज्ञ थे जिनका हिमाचल प्रदेश के सलरोपा में प्रदेश के प्रथम वर्ड रिंकिंग स्टेशन स्थापित करने में प्रमुख योगदान रहा? राइट आंसर है ऑप्शन सी फ्रांसिस बुनार और टी एच वॉकर। नेक्स्ट है, शंघाई सहयोग संगठन के 18 अजूबों में निम्नलिखित में से किसे शामिल किया गया है? राइट आंसर है option C statue of unity. Bharat ने किस देश को कामयाब नाम का एक मेड इन इंडिया गश्ती पोत उपहार में दिया है? राइट आंसर है ऑप्शन बी मालदीव। 27 दिसंबर 2019 को किस भारतीय वायुसेना के विमान का विघटन किया गया था? राइट आंसर है ऑप्शन ए मिग 27। 26 जनवरी 2020 को एक ऐतिहासिक समझौते पर हस्ताक्षर करने के बाद अब किस आदिवासी शरणार्थी समुदाय को त्रिपुरा में बसने की अनुमति दी जाएगी? राइट आंसर है option B Bru Reang. Henley passport index 2020 में भारतीय पासपोर्ट की रैंकिंग क्या है? राइट आंसर है option D. Global tiger forum का मुख्यालय कहां है? राइट आंसर है ऑप्शन बी नई दिल्ली। बॉयड क्यू आई टी क्या है जो हाल ही में खबरों में था? राइट आंसर है ऑप्शन बी सीमाओं की डिजिटल निगरानी। भारत की पक्षी 2020 की रिपोर्ट के अनुसार भारत में हाउस स्पैरो की स्थिति क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन ए स्थिर। भारत के किस देश के साथ अणु पर्यटन स्थापित करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए? राइट आंसर है ऑप्शन ए मालदीव्स।
ग्लोबल हैप्पीनेस इंडेक्स 2019 में एक सौ छप्पन देशों के बीच भारत की रैंक क्या थी? राइट आंसर है ऑप्शन ए 140वीं। किस प्रदेश सरकार ने एक परिवार एक नौकरी योजना शुरू की है? राइट आंसर है ऑप्शन बी सिक्किम के द्वारा। भारत में किन शहरों को गैर प्राप्ति वाले शहर कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन डी। लगातार राष्ट्रीय परिवेश वायु गुणवत्ता मानकों की तुलना में खराब वायु गुणवत्ता दिखा रहे। सिडनी स्थित लॉबी संस्थान द्वारा जारी ग्लोबल डिप्लोमेसी इंडेक्स 2019 की सूची में कौन सा देश शीर्ष पर रहा है? राइट आंसर है ऑप्शन डी चाइना। किस देश ने मैच फिक्सिंग से संबंधित अपराधों का अपराधीकरण किया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी श्रीलंका। बड़ा दशेनन किस देश में मनाए जाने वाला त्योहार है? राइट आंसर है ऑप्शन बी नेपाल। अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस 2020 का अभियान विषय क्या है? राइट आंसर है ऑप्शन डी बराबर के लिए प्रत्येक। ऑपरेशन कार वॉश शब्द जो हाल ही में समाचार में बना रहा है किस देश से संबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन ए ब्राजील। संयुक्त राष्ट्र जलवायु शिखर सम्मेलन सीओपी 26 की मेजबानी कौन सा देश करेगा? राइट आंसर है ऑप्शन बी यूके ब्रिटेन। एक नवीनतम रिपोर्ट 2019 में विश्व बैंक ने भारत के प्रवासों और नीतियों की सराहना की है। राइट आंसर है ऑप्शन ए 1991 के बाद से गरीबी को आधे से कम करना। अर्थशास्त्र के लिए नोबेल पुरस्कार 2019 में अभिजीत बनर्जी, एस्तेर डफलो और माइकल क्रेमर को सम्मानित किया गया है। राइट आंसर है ऑप्शन ए विकासशील दुनिया में गरीबी से निपटने के सबसे प्रभावी तरीकों की खोज करना। पर्यावरण में जारी होने वाले माइक्रोवॉइड्स को लेकर बड़ी चिंता क्यों है? राइट आंसर है ऑप्शन ए इन्हें समुद्री पारिस्थितिक तंत्र के लिए हानिकारक माना जाता है।
निम्नलिखित में से पिछले पांच वर्षों में दुनिया में चावल का सबसे बड़ा निर्यातक कौन है? राइट आंसर है ऑप्शन बी इंडिया। किस देश का राजधानी का नाम बदलकर नूर सुल्तान रखा गया है? राइट आंसर है ऑप्शन ए कजाकिस्तान। निम्नलिखित में से किसको ब्रेटन वुड्स दिवस कहा जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन ए आईएमएफ और पुनर्निर्माण और विकास के लिए अंतर्राष्ट्रीय बैंक। नेक्स्ट क्वेश्चन है, 1 जनवरी 2019 को किस राज्य को एक अलग उच्च न्यायालय मिला जो भारत का 25वां उच्च न्यायालय है? राइट आंसर है ऑप्शन डी आंध्र प्रदेश। निम्नलिखित में से किस राज्य में द्विसदनीय विधानमंडल नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन डी पश्चिम बंगाल। उन्नीस सौ उनसठ में भारत में पहली बार किस राज्य ने पंचायती राज को अपनाया? राइट आंसर है ऑप्शन ए राजस्थान। पंचायती राज व्यवस्था के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा सच है? राइट आंसर है ऑप्शन सी वन और टू दोनों, और यहां पर वन में दिया गया है यह अधिनियम पश्चिम बंगाल के दार्जिलिंग जिले में लागू नहीं हुआ। पंचायत चुनावों के लिए निर्वाचन क्षेत्रों में सीटों के आवंटन पर कानून के किसी न्यायालय में सवाल नहीं उठाया जा सकता। निम्नलिखित में से कौन सीएलएम सिंघवी समिति की सिफारिशें हैं? राइट आंसर है ऑप्शन डी ये सभी। पहल योजना किससे संबंधित है? राइट आंसर है ऑप्शन बी एलपीजी सब्सिडी का प्रत्यक्ष अंतरण। भारत के संविधान की किन अनुसूची के तहत खनन के लिए जनजातीय भूमि को निजी दलों को हस्तांतरित करने को शून्य और शून्य घोषित किया जा सकता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी पांचवी अनुसूची। राज्यसभा अपने विचारों के लिए भेजे गए वित्त विधेयक को लोकसभा द्वारा अधिकतम अवधि के लिए विलंबित कर सकती है। राइट आंसर है ऑप्शन ए चौदह दिन तक।
संविधान छियासवें संशोधन अधिनियम 2002 से संबंधित है। राइट आंसर है ऑप्शन ए, शिक्षा का अधिकार 6 से 14 वर्ष की आयु के बच्चों के लिए मौलिक। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग एक है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, संवैधानिक निकाय। किस केंद्रीय मंत्रालय ने सार्वजनिक सेवा के प्रभावी वितरण के लिए एक नया वेब पोर्टल सेटस लॉन्च किया है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, श्रम और रोजगार मंत्रालय द्वारा। 25 दिसंबर 2019 को केंद्र सरकार द्वारा शुरू किए गए सुशासन सूचकांक में कौन सा राज्य शीर्ष पर है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, तमिलनाडु। निम्नलिखित में से कौन आर्य समाजी नहीं था? राइट आंसर है ऑप्शन बी, बाबा रामचंद्र। निम्नलिखित में से कौन सा संगठन सबसे बाद में स्थापित हुआ है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ। वर्नाक्यूलर प्रेस अधिनियम किस वर्ष पारित हुआ? राइट आंसर है ऑप्शन ए, 1878 ईस्वी के दौरान। पावना विद्रोह निम्नलिखित में से किस क्षेत्र में हुआ? राइट आंसर है option C, Bengal. Chamber of Princes का सर्वप्रथम अधिवेशन किस वर्ष में आयोजित हुआ? राइट आंसर है ऑप्शन सी, 1921 ईस्वी के दौरान। 1880 में अकाल नीति पर नियुक्त आयोग की अध्यक्षता किसने की? राइट आंसर है ऑप्शन बी, रिचर्ड स्ट्रेची द्वारा। 1927 में ब्रसल में हुए कांग्रेस ऑफ ऑप्रेस्ड नेशनलिज्म में निम्नलिखित में से कौन उपस्थित था? राइट आंसर है ऑप्शन डी, जवाहरलाल नेहरू। उलगुलान क्या था? राइट आंसर है ऑप्शन ए, एक मुंडा विद्रोह। निम्नलिखित संस्थानों में से कौन सी संस्था सबसे बाद स्थापित हुई है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, मद्रास महाजन सभा। ब्रिटिश प्रधानमंत्री ने ब्रिटिश संसद में कब तक यह घोषणा की कि जून 1948 तक उत्तरदायी भारतीयों के हाथों में सत्ता का हस्तांतरण कर दिया जाएगा? राइट आंसर है ऑप्शन बी, फरवरी 20 उन्नीस सौ सैंतालीस।
युवाओं को क्रांतिकारी राष्ट्रवाद की ओर आकर्षित करने के लिए सचिंद्रनाथ सनाल्या ने निम्नलिखित में से कौन सी रचना लिखी है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, बंदी जीवन। निम्नलिखित में से कौन सा भारत में मिट्टी का प्रकार नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, कोइस। जालंधर दोआब का संबंध निम्नलिखित में से किससे है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, ब्यास और सतलज के बीच का क्षेत्र। निम्नलिखित में से कौन पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटी है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, आर्माकोंडा। खेतड़ी में समृद्ध जमा है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, तांबा। उनचासवें समांतर के साथ कौन जुड़ा है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, कनाडा और यूएसए। रूस की लीना नदी मिलती है। राइट आंसर है लैपतेव सागर में। बंजर जलप्रपात ऑस्ट्रेलिया के किस संरचनात्मक विभाजन से जुड़ा है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, पूर्वी हाईलैंड्स। कनाडा में विनपेग किस लिए प्रसिद्ध है? राइट आंसर है ऑप्शन ए, फर प्रफाशन। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत के मानव विकास सूचकांक के निर्माण में निम्नलिखित चर कारकों में किसका उपयोग नहीं किया जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन सी, रुग्णता। प्रच्छन्न बेरोजगारी का मतलब है। राइट आंसर है ऑप्शन ए, धम्म की सीमांत उत्पादकता शून्य। मानव विकास सूचकांक लैंगिक असमानता को मापने के दौरान किस पैरामीटर का उपयोग नहीं करता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, स्वास्थ्य। संकल्प क्या प्रदान करने के लिए लॉन्च किया गया है? राइट आंसर है ऑप्शन डी, युवाओं को बाजार प्रासंगिक प्रशिक्षण। भारत में राजकोषीय नीति का सुनहरा नियम है। राइट आंसर है ऑप्शन बी, केवल सार्वजनिक निवेशक के लिए उधार लेना। निम्नलिखित में से कौन प्रबंधन प्रदर्शन संकेतक का एक उदाहरण है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, जनता या कर्मचारियों के शिकायतों की संख्या। इनमें से कौन सा कॉरपोरेट सामाजिक ज़िम्मेदारी का आयाम है। राइट आंसर है ऑप्शन डी, परोपकारी। एनजीओ को विकास प्रक्रिया में मौजूद समस्याओं पर ध्यान केंद्रित करने और ठीक करने के लिए के रूप में मान्यता प्राप्त है। राइट आंसर है ऑप्शन सी, जादुई गोली। निम्नलिखित में से कौन सा धारणीय विकास के के लिए प्राथमिक लक्ष्य है? राइट आंसर है ऑप्शन बी, कचरे और उत्सर्जन को। भारत का इको मार्क लेबल है। राइट आंसर है ऑप्शन बी, एक मिट्टी का बर्तन। निम्नलिखित में से किस कारक के कारण प्रजातियों का सामूहिक विनाश नहीं होता? राइट आंसर है ऑप्शन सी, अत्यधिक बारिश। 40 वॉट बिजली के बल्ब का उपयोग हर दिन 6 घंटे किया जाता है। 30 दिनों में इसकी खपत करने वाली विद्युत इकाइयों की संख्या है। राइट आंसर है ऑप्शन डी 7.2। एक धीमे न्यूट्रॉन बमबारी के साथ यू टू थ्री फाइव के परमाणु विखंडन में लगभग ऊर्जा का उत्पादन होता है। राइट आंसर है ऑप्शन सी 200 MeV। दांतों को भरने के लिए इस्तेमाल किए जाने वाला दंत मिश्र धातु है। राइट आंसर है ऑप्शन ए चांदी, पारा, टिन, तांबा और जस्ता। निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ पानी की कठोरता के लिए जिम्मेदार नहीं है? राइट आंसर है ऑप्शन सी कैल्शियम नाइट्रेट। पौधों के विभिन्न अंग जिसमें ल्यूकोप्लास्ट मौजूद है। राइट आंसर है ऑप्शन ए जड़ें और भूमिगत तना। टेरिडोफाइटा में नहीं होते हैं। राइट आंसर है ऑप्शन डी फूल। जानवरों के किस समूह में शरीर की गुहा खून से भर जाता है? राइट आंसर है ऑप्शन बी ऑर्थ्रोपोडा। मांसपेशियों में ऑक्सीजन की कमी से अक्सर खिलाड़ियों में ऐंठन होती है, इसका कारण है।
राइट आंसर है ऑप्शन बी अम्बल में रूपांतरण। तो देखिए ये था एचएस का जनरल स्टडी का फुल क्वेश्चन पेपर और इसके पीडीएफ का लिंक आपको मिल जाएगा Exam Help के ऑफिशियल फेसबुक पेज पर। इसके अलावा देखिए इसके लिए ऑफिशियल आंसर की आयोग के द्वारा जारी की गई है और आप आयोग की ऑफिशियल वेबसाइट में विजिट करके डायरेक्टली इनकी आंसर की को डाउनलोड कर सकते हो। आज की इस वीडियो में बस इतना ही। इस वीडियो को अधिक से अधिक लाइक और शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.